हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सभी? Computerpur चैनल पे आप सभी का स्वागत है। आज हम बनने वाले हैं कंप्यूटर में जीरो टू जीनियस। इसमें सीखने वाले हैं नोटपैड। नोटपैड एप्लीकेशन क्या होता है, इसका यूज़ कैसे करते हैं, कहाँ पे करते हैं, क्यों यूज़ किया जाता है। तो सबसे पहले हम समझ लेते हैं कि नोटपैड क्या होता है। नोटपैड एक सिंपल टेक्स्ट एडिटिंग सॉफ्टवेयर होता है जिसका यूज किसी सिंपल टेक्स्ट एडिटिंग के लिए किया जाता है, या फिर कोई वेबसाइट का फ्रंट पेज क्रिएट करना या कोई वेबसाइट क्रिएट करना, या फिर कोई लैंग्वेज यूज़ करते हैं इसमें, जैसे C S S, H T M L वगैरह। और भी काफ़ी सारी चीज़ें इसमें हम कर सकते हैं और स्टेप बाय स्टेप सीखते रहेंगे सारी चीज़ें। तो अभी हम नोटपैड को ओपन करने वाले हैं और देखते हैं कैसे ओपन करना है। तो इसके टोटल फोर स्टेप्स होते हैं जो नोटपैड ओपन किया जा सकता है। सबसे पहला स्टेप है, आपको क्या करना है, कीबोर्ड में अपने विंडो प्लस are की प्रेस करना है और यहाँ पे लिख देना है नोटपैड। इस तरीके से नोटपैड लिखने के बाद एंटर प्रेस करना है आपको और आपका नोटपैड ओपन हो जाएगा माउस के द्वारा। आप इसको मैक्सिमाइज कर लेंगे फुल स्क्रीन पे। और नेक्स्ट स्टेप होता है ओपन करने का इसका, आप स्टार्ट बटन पे क्लिक करेंगे और सर्च बॉक्स में आएंगे, यहाँ पे लिखेंगे नोटपैड और एंटर कर देंगे, आपका एप्लीकेशन ओपन हो जाएगा। तो दो स्टेप हो गए। तीसरा स्टेप देखते हैं क्या है आपका। तो फिर से स्टार्ट बटन पे आना है बैक आपको और ऑल प्रोग्राम ऑप्शन पे जाना है। यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा आपको एक्सेसरीज़ का, इस पर क्लिक करना है और यहाँ पे नोटपैड एप्लीकेशन मिल जाएगा। यहाँ से भी ओपन कर सकते हैं, या फिर एक सबसे इजी स्टेप है, स्टार्ट बटन पे आना है और सबसे आपके फ्रंट पे ही दिख जाएगा नोटपैड एप्लीकेशन। यहाँ पे भी क्लिक करके ओपन कर सकते हैं, या फिर इसको हम ड्रैग करके डेस्कटॉप पे भी ले जा सकते हैं और यहाँ से भी डबल क्लिक करके ओपन कर सकते हैं। तो ये कुछ स्टेप्स थे नोटपैड को ओपन करने के। अब सीखते हैं इसको कौन-कौन से टूल्स होते हैं, इनमें क्या-क्या चीज़ें यूज़ करते हैं। सबसे पहले नोटपैड को ओपन कर लेना है। तो अब हमारा नोटपैड ओपन हो चुका है। तो इसमें देखते हैं सबसे पहले ऊपर हमें थ्री बटन्स मिलती हैं। थ्री बटन, जो पहली बटन होती है क्लोज बटन, जहाँ से एप्लीकेशन को हम क्लोज करते हैं, और दूसरी बटन होती है आपकी मैक्सिमाइज बटन, जहाँ से आप एप्लीकेशन को फुल स्क्रीन पे करते हैं और इसको जूम आउट या जूम इन बोल सकते हैं, कर सकते हैं। लास्ट बटन होती है मिनिमाइज। मिनिमाइज से हम क्या करते हैं, अपनी एप्लीकेशन को टास्क बार में हाइड कर देते हैं और इसको फिर से ओपन करने के लिए टास्क बार पे क्लिक करते हैं, नोटपैड एप्लीकेशन पे एप्लीकेशन ओपन हो जाता है। तो ये कुछ थ्री बटन्स थी। बात करें तो इसमें काफ़ी सारे ट्रिपल सी एग्जाम के भी क्वेश्चन आते हैं, बच्चों के कमेंट्स आते हैं कि सर इसके बारे में बताइए। तो यहाँ पे ऊपर से बात करें तो सबसे ऊपर टाइटल बार होता है, जहाँ पे एप्लीकेशन का नेम दिया रहता है, और जहाँ पे थ्री बटन्स होती हैं, जहाँ पे आपको बताया हमने, इस बटन जहाँ पे ये बटन दी रहती है इसको बोलते हैं कंट्रोल बॉक्स। और लेफ्ट साइड में अनटाइटल्ड नोटपैड लिखा रहता है, जो ओपन एप्लीकेशन होता है उसका नेम दिया रहता है। इसके जस्ट नीचे आते हैं तो हमें मेन्यू बार मिलता है, और इन जो फंक्शन नज़र आ रहे हैं जैसे file, edit, format, view, help, ये क्या होते हैं, तो इन्हें हम मेन्यू बोलते हैं। और ये जहाँ पे दिए रहते हैं उस पूरी एरिया को हम बोलते हैं मेन्यू बार, क्योंकि इस यहाँ पे इस एरिया में कुछ मेन्यूज़ दिए रहते हैं, file, edit, format, view, help वगैरह। और इनमें काफ़ी सारे टूल्स भी होते हैं। जैसे हम फाइल पे क्लिक करते हैं तो फाइल के टूल्स नज़र आते हैं, एडिट पे क्लिक करेंगे तो एडिट, सारे मेन्यूज़ के अलग अलग टूल्स दिए रहते हैं। सबसे नीचे आते हैं तो हमें स्क्रॉल मिल जाता है लेफ्ट राइट जाने के लिए। इसके नीचे आएंगे तो टास्क बार नज़र आता है। इसके कुछ टूल्स देखते हैं जो इम्पोर्टेंट इसके टूल्स हैं, क्यों यूज करते हैं। फाइल मेन्यू या फाइल टैब, टैब को भी बोलते हैं इसको हम। और फाइल पे क्लिक करते हैं तो काफ़ी सारे टूल्स नज़र आते हैं। जैसे कि यहाँ पे पहला टूल कौन सा है आपका, न्यू। तो जैसे ही फाइल मेनू पे आते हैं और यहाँ पे न्यू कमांड पे क्लिक करते हैं तो एक नया पेज आपके सामने ऐड हो जाता है। वो पुराना पेज हमारा यहाँ से चला जाता है। नेक्स्ट ऑप्शन देखते हैं तो यहाँ पे ओपन मेन्यू मिलता है। तो ओपन पे जैसे ही ओपन टूल्स पे क्लिक करेंगे तो जो फाइल पहले से सेव होती है वो लोकेशन ओपन हो जाती है और आपकी जहाँ भी फाइल पड़ी हुई है उस फाइल पे क्लिक करेंगे आप। जैसा कि हम यहाँ पे क्लिक करके बता रहे हैं, फाइल पे क्लिक किया और फाइल नेम यहाँ पे आ चुका है। इसके बाद ओपन पे क्लिक कर देना है तो एक पुरानी फाइल यहाँ से ओपन कर सकते हैं, जैसे कि सामने ओपन हो चुकी है। नेक्स्ट टूल देखें तो यहाँ पे मिलता है आपको सेव टूल, जहाँ से हम अपने एप्लीकेशन में क्रिएट किए जा रहे डॉक्यूमेंट्स को सेव करते हैं। जैसे कि हमने यहाँ पे न्यू एप्लीकेशन पूरा ले रखा है और यहाँ पे कुछ टाइप करते हैं। इसके बाद फाइल पे आके यहाँ पे हम इसको सेव करेंगे। सेव पे आएंगे तो ये आपके पास मेन्यूज़ ओपन होते हैं और यहाँ पे हमें लोकेशन लेनी होती है, जैसे डेस्कटॉप ले लिया हमने और यहाँ पे आके फाइल नेम डाल देंगे। जैसे हमारा नाम suhelsir है तो हमने suhelsir डाल दिया यहाँ पे और उसके बाद हमें सेव पे क्लिक करना है। तो ये फाइल आपकी सेव हो गई है। वो फाइल देख लेते हैं तो डेस्कटॉप पे की थी तो देख सकते हैं ये फाइल आपके सामने नज़र आ रही है। नेक्स्ट ऑप्शन आता है आपका सेव एज का। तो सेव एज पे आते हैं और सेव एज का जैसे ही यूज़ करेंगे फिर से वही मेन्यू सेव के जैसा ही नज़र आएगा, लेकिन यहाँ पे आपको लोकेशन और नेम चेंज करना होता है। तो अभी हमारी फाइल डेस्कटॉप पे पड़ी हुई थी, इस बार हम क्या करेंगे कहीं और लोकेशन देते हैं, जैसे कि पिक्चर्स में दे दी हमने और यहाँ पे नेम टाइप कर दिया। नेम टाइप करने के बाद आपको नीचे फिर से सेव पे क्लिक करना है और ये फाइल आपकी सेव हो चुकी है। नेक्स्ट ऑप्शन देखते हैं इसमें क्या दिया गया है, पेज सेटअप। तो पेज सेटअप बहुत ही इंपॉर्टेंट ये टूल होता है एक, जहाँ पे काफ़ी सारे और भी टूल्स मिलते हैं। जैसा कि पहला इसमें टूल है साइज का। तो जो आपका पेज होता है उसको साइज चेंज करते हैं, उसका साइज चेंज करते हैं। तो यहाँ पे अभी लगा हुआ है लेटर, यहाँ से ए फोर साइज़ लगा लेते हैं। सोर्स में हमें कोई भी चेंजेस नहीं करने होते, इसमें एक ही ऑप्शन दिया रहता है ऑटोमेटिकली सिलेक्टेड। नेक्स्ट आता है ओरिएंटेशन। तो ओरिएंटेशन आपको पता होंगी, नहीं पता है तो बता दें।
तो पेज आपका जो अप टू डाउन दिया रहता है वो पोर्ट्रेट ओरिएंटेशन होती है, दो प्रकार की होती है। लेफ्ट टू राइट पेज होता है उसको लैंडस्केप बोलते हैं। तो लैंडस्केप पे करेंगे तो आपका पेज चेंज हो चुका है, कुछ इस तरीके से मैटर प्रिंट होता है इस पर। और पोर्ट्रेट पे करेंगे तो अप टू डाउन पेज रहता है। देन आता है मार्जिन का ऑप्शन। तो पेज के आउटसाइड में जितना भी आप देख रहे हैं स्पेस छुटा हुआ है, इसको बोलते हैं मार्जिन। तो लेफ्ट राइट टॉप बॉटम ये फोर टाइप्स की होती है। तो लेफ्ट में हमने वन लगा रखा है, यहाँ पे ज़ीरो पॉइंट फाइव कर लेते हैं तो कुछ मार्जिन कम छुटेगी, जो पेज होगा आउटसाइड वो कम रहेगा आपका। ज़ीरो पॉइंट फाइव, ज़ीरो पॉइंट फाइव, इस तरीके से चारों हमने कंप्लीट कर ली हैं। देन आता है आपका हेडर एंड फुटर। तो हेडर एंड फुटर क्या होता है, हेडर हेडर मतलब पेज के सबसे ऊपर कोई कमेंट लगाना है। अगर ऐसे कमेंट जो हम चाहते हैं कि हर एक पेज पे आए तो उस कमेंट को नीचे लिख देना है आपको हेडर पे। अगर चाहते हैं कि कमेंट आपके कोई पेज के नीचे लगी हुई हो तो उसको फुटर में ऐड करते हैं। यहाँ पे फुटर में हमने नोट डाउन कर दिया है। देन ये सारी चीज़ें करने के बाद हमें ओके ऑप्शन पे क्लिक करना है और सारी चीज़ें आपकी अप्लाई हो जाती हैं। प्रिंट का ऑप्शन, तो जैसे ही प्रिंट पे क्लिक करेंगे तो काफ़ी सारे ऑप्शन नज़र आएंगे, जैसा इसमें दिया है पहला फाइंड ऐड प्रिंटर का। तो यहाँ से प्रिंटर के एड्रेस को ऐड करना होता है, जिस एड्रेस पर आपको प्रिंट आउट निकालनी होती है। नेक्स्ट फैक्स का ऑप्शन आता है, जैसे हम ईमेल का यूज़ करते हैं वैसे फैक्स का यूज़ कर सकते हैं। यहाँ से माइक्रोसॉफ्ट एक्सप्रेस डॉक्यूमेंट राइटर पे अपनी फाइल को सेव कर सकते हैं। नीचे ऑप्शन देखते हैं तो प्रेफरेंसेस का ऑप्शन मिलता है, जो आप टूल्स आपको ऊपर पढ़ा चुके हैं वही सारे टूल्स नज़र आएंगे यहाँ पे, जैसे ओरिएंटेशन हो गया, पेज ऑर्डर हो गया, पेज फॉर्मेट हो गया। एडवांस्ड पे क्लिक करेंगे तो फिर से वही सारे ऑप्शन नज़र आएंगे आपको। नीचे ओके ऑप्शन पे क्लिक करना है। नेक्स्ट ऑप्शन देखते हैं तो फाइंड प्रिंटर, जो हम यहाँ से ऐड प्रिंटर कर रहे थे, अगर उसकी लोकेशन नहीं पता है, एड्रेस नहीं पता है, तो यहाँ से फाइंड प्रिंटर पे क्लिक करके हम उसको फाइंड कर सकते हैं। नेक्स्ट पेज रेंज पे आते हैं तो जो पेजेस प्रिंट करने होते हैं उनको किस तरीके से प्रिंट करना है उससे रिलेटेड ऑप्शन दिए रहते हैं, जैसे ऑल का। ऑल में क्लिक कर देंगे यहाँ पे तो जितने भी पेज आपके पास हैं दो चार पाँच दस, वो सारे के सारे प्रिंट हो जाते हैं आपके प्रिंटर से। सिलेक्शन पे आते हैं तो एक एक सेलेक्ट करके करना होता है कि कौन सा पेज प्रिंट करना है कौन सा नहीं करना है। पेजेस पे क्लिक करेंगे तो ऑल और पेजेस ऑप्शन लगभग सेम ही रहते हैं। नेक्स्ट करंट पेज का ऑप्शन आता है, जिस पेज पे आप काम कर रहे होते हैं वही पेज निकालना होता है, तो उस पर करंट पेज का यूज करते हैं। नेक्स्ट आता है नंबर ऑफ कॉपीज़ का, जितनी कॉपीज़ आपको निकालनी होती हैं उतनी कॉपीज़ यहाँ पे डालनी होती हैं। फिर कॉलेट का ऑप्शन आता है कि जो पेजेस हैं उनको किस तरीके से प्रिंट करना है, वन की वन, टू की टू, थ्री की थ्री, इस तरीके से आपका प्रिंट ऑप्शन यूज होता है। यहाँ पे अप्लाई पे क्लिक करने के बाद प्रिंट पे क्लिक कर देना है आपको और सारी सेटिंग आपकी अप्लाई हो जाती है। नेक्स्ट ऑप्शन देखते हैं तो उसमें मिलता है आपका एग्जिट। जैसे हम क्लोज बटन का यहाँ से यूज़ करते हैं वैसे ही एग्जिट का यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे जैसे ही क्लिक करेंगे आप एप्लीकेशन से बाहर हो जाते हैं। तो बच्चों आपको ये वीडियो अगर अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें बिल्कुल भी। और अगर आपको कुछ भी पूछना है तो हमारे इंस्टाग्राम पे मैसेज करके आप सारी चीज़ें इस पे पूछ सकते हैं, सारे डाउट्स क्लियर कर सकते हैं। इस चैनल को सब्सक्राइब करें, इस चैनल पे आपको सारे कोर्सेज के वीडियोज़ मिलेंगे।
और काफ़ी सारी इस पर ट्रिक्स भी मिलेंगी आप जिससे कंप्यूटर को अच्छे से रन करा सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही, नेक्स्ट वीडियो आपको कल मिल जाएगा। Thank you for watching.